हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes करके एक और एक्स्ट्रा चैनल है, चाहो तो इसको भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, आज के दिन की बात करें वैसे तो डेली बेसिस के ऊपर बहुत सारी बड़ी बड़ी खबरें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलती रहती है। सो आज ऐसी एक कंपनी ने बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट यहाँ पे की है एंड इसके चलते ऑब्वियसली कंपनी ने बड़ी अनाउंसमेंट की है, पॉजिटिव अनाउंसमेंट किए हैं। ये पॉजिटिव किए हम कैसे बोल सकते हैं? ऑब्वियसली शेयर मार्केट ने इसका रिस्पॉन्स दिया है शेयर के प्राइस में तेज़ी दिखाकर। आप देख सकते हो लगभग 8 से 9% की तेज़ी इस कंपनी के SHARE PRICE में देखने को मिली है। सो ऑब्वियसली शेयर के प्राइस में या फिर तेज़ी देखकर हम लोगों ने डिसीजन नहीं लेना होता है, अरे चलो 8% भागा 9% भागा हम खरीद लेते हैं, बेवकूफ़ी वाला डिसीजन है, राइट। कंपनी के अगर हम लोग मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो अभी तक एक दायरे में ही कंपनी हम लोग को चलती हुई देखने को मिली है। बट क्या ये कंपनी अच्छी है? तो दोस्तों इस सवाल का जवाब है YES, yes, company अच्छी है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है। इसका अर्थ ये नहीं कि हमेशा रॉकेट की तरह ऊपर भागेगा, टाइम लगता है एंड कंपनी का बिजनेस आपको समझ में आना चाहिए। तो इस वीडियो की अगर मैं बात करूँ, पहले तो हम लोग यहाँ पे न्यूज़ क्या है वो कवर करूँगा मैं। सेकंड, ये कंपनी का बिजनेस मॉडल भी क्या है उसका एक थोड़ा सा ओवरव्यू आप लोगों को दे दूंगा। प्लस देखा गया तो इसी सेक्टर में और कौन सी कंपनी जो कि इसी टाइप का बिजनेस करती है वहाँ पर भी ये चीज़ें होने के चांसेस है। तो ऐसा पूरा ये वीडियो आप लोगों को देखने को मिलने वाला है। तो स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ना है और जो भी स्टॉक मैं बताने वाला हूँ दोस्तों, ये स्टडी एजुकेशनल पर्पज से रिलेटेड कोई रिकमेंडेशन नहीं है बाइंग सेलिंग का। तो कंपनी का नाम है दोस्तों यहाँ पे MGL, Mahanagar gas limited. सो ये कंपनी से रिलेटेड आज के दिन एक ज़बरदस्त खबर देखने को यहाँ पे मिली है एंड वही चीज़ मैं अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे पेश करने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हो खबर क्या है। तो खबर ये है दोस्तों कि आपको एक कंपनी पता है अशोका बिल्डकॉन, देखा गया तो ये भी शेयर मार्केट में है, देखिए अशोका बिल्डकॉन करके। तो ये जो कंपनी उसकी एक सब्सिडरी कंपनी है जो कि गैस से रिलेटेड काम करती है, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूटर है, राइट। उसका नाम आप यहाँ पे देख सकते हो, उसको UEPL के नाम से जाना जाता है। UEPL, ये देखो यही वो कंपनी का नाम है। सो ये सिटी गैस, ये भी गैस डिस्ट्रीब्यूटर है, तो इसको MGL ने क्या कर दिया, खरीद लिया है। सो अभी इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डेटा जान लेते हैं। अगर फॉर्मेलिटी के साथ आप देख सकते हैं, Mahanagar gas limited has announce acquisition of city gas distribution company UEPL for 531 crore में उन्होंने इनको खरीदा है, जो कि ये अशोका बिल्डकॉन की सब्सिडरी है। ठीक है, अभी ये कंपनी जो उन्होंने खरीदी है, राइट, वो फ़ायदेमंद चीज़ है या फिर नहीं है, उससे रिलेटेड भी हम लोग बात करेंगे। प्लस मैनेजमेंट ने क्या कमेंट्री दी है वो भी चीज़ देखनी है। 531 करोड़ की डील यहाँ पे की है एंड ये डील मैनेजमेंट ने बताया है कमेंट्री में कि ये कैश डील है, मतलब कोई भी कर्जा लिए बगैर ये डील की है, क्योंकि उनके बैलेंस शीट में देखा गया तो 1800 करोड़ के आसपास का कैश पड़ा हुआ है। डेट फ्री कंपनी है, MGL की बात करें। सो ये एक फ़ायदा हम लोग को देखने को मिल जाता है।
सो दोस्तों ये डील MGL ने क्यों की है, उससे वो समझने के लिए आपको MGL, ये जो कंपनी है महानगर गैस, उसका बिजनेस आपको समझना पड़ेगा। अब ये MGL company करती क्या है, राइट? तो ये सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूटर है, गैस को डिस्ट्रीब्यूट करती है, लोगों के घर घर तक पहुंचाती है। सो अगर हम लोग MGL की बात करें, ठीक है, ये जो कंपनी है इसका मेजर मार्केट पता है ये कहाँ पे है? ये हम लोगों को मुंबई सिटी में देखने को मिल जाता है एंड मुंबई सिटी के आसपास हम लोग को रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट भी देखने को मिल जाता है, वहाँ पर हम लोग को MGL gas distribute करते हुए देखने को मिल जाता है। अभी देखा गया तो ये जो UEPL जो कंपनी है, ठीक है, अशोका बिल्डकॉन की सब्सिडरी, यस, MGL ने इसको अभी खरीदा है। सो इनका भी महाराष्ट्र में प्रेजेंस है, राइट। सो कुछ कुछ जगह है वो अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा। लातूर जैसे जगह आप लोगों को पता होगी, और भी दो तीन जगह के नाम है वो मैं आप लोगों को दिखा दूंगा कि कंपनी बताए। तो ऐसे अलग अलग जगह पे महाराष्ट्र में ये UEPL क्या करती थी, गैस डिस्ट्रीब्यूट करती थी। अभी MGL का ये कौन है, ऑब्वियसली कॉम्पिटिटर है। अभी ये MGL भी उसी जगह पे जाएगा, UEPL के साथ कॉम्पिटिशन करेगा। इससे अच्छा MGL ने क्या किया, UEPL को ही खरीद लिया। कितने में, अभी जो मैंने आपको बताया 531 करोड़ में इन्होंने खरीद लिया। सो अभी ये जो इतना सब कुछ ये जो मार्केट था ना UEPL का, वो कंप्लीटली अभी MGL को यहाँ पे मिल जाएगा। सो इसमें सिनर्जी क्रिएट हो रहा है कि कंपनी ने अपने ही कंपनी, मतलब जो बिजनेस करने वाली जो कंपनी है उसको यहाँ पे खरीद लिया है। सो इससे कंपनी का बिजनेस भी बढ़ जाता है, राइट। तो इस प्रकार का काम हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो थोड़ा सा अभी हम लोग आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको इससे रिलेटेड अंदाज़ा यहाँ पे आ जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आर्टिकल के ऊपर आ चुके हैं। ये देखिए, this acquisition will enable MGL to expand to newer geographical areas in Maharashtra including Ratnagiri, Latur, Osmanabad and उसी के साथ साथ मैंने तो सिर्फ महाराष्ट्र बोला हूँ, इनका प्रेजेंस उसका UEPL का कर्नाटका में भी है, राइट। कर्नाटका में कहाँ पे है तो आप यहाँ पे देख सकते हो, चित्रदुर्गा में हम लोग को देखने को मिल रहा है, और भी कुछ अलग अलग प्लेसेस है वहाँ पर भी हम लोग को इस कंपनी का प्रेजेंस देखने को मिल जाता है। सो MGL ने इस कंपनी को खरीद कर क्या कर लिया, महाराष्ट्र में जो इनका प्रेजेंस था एंड कर्नाटका में जहाँ पे प्रेजेंस था अभी वहाँ पे वो एक्सपांड करते हुए हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो एक ज़बरदस्त डील हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिली है। Then अगर देखा गया तो जैसे कि आप देख सकते हैं, देखिए फ्यूचर बिजनेस डेवलपमेंट के लिए अगर हम लोग बात करें तो ये डील हम लोग को ज़बरदस्त एंड इसके चलते नेटवर्क और भी स्ट्रांग होते हुए हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। अगर हम लोग यहाँ पे एक्विजिशन की बात करें, मतलब ये जो डील हम लोग को होते हुए देखने को मिले, इसके चलते MGL हम लोग को इनऑर्गेनिक जो मार्केट रहता है उसमें हम लोग को एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। उसी के साथ साथ देखा गया, हाँ ये बात पक्की है कि ये जो डील हुई है, ट्रांजैक्शन है, वो सस्ते दाम में नहीं हुई है, थोड़ा सा वैल्यूएशन महंगा दिया जा चुका है ये बोला जा रहा है, बट फिर भी इन्वेस्टर ने, मार्केट ने उसको थम्सअप दिया because strategically ये पॉजिटिव है, क्योंकि MGL जो काम करता है वही काम से रिलेटेड कंपनी ने उन क्या किया, उनको एक्वायर किया है। तो इससे सिनर्जी हम लोग को क्रिएट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जिस कंपनी को यहाँ पे खरीदा है UEPL की अगर हम लोग बात करें तो उनका बिजनेस मतलब क्या था, नो डाउट गैस ही प्रोवाइड करते थे, नेचुरल गैस की अगर हम लोग बात करें, बट डोमेस्टिक मार्केट में सप्लाई करते थे, कमर्शियल में भी सप्लाई करते थे एंड इंडस्ट्रियल, उसी के साथ साथ ट्रांसपोर्ट सेक्टर में भी ये अपना गैस यहाँ पे क्या करते थे, सप्लाई करते थे। सो डेफिनेटली MGL के पास अभी ये कंपनी आने के चलते इनको बहुत ही अच्छा खासा फ़ायदा यहाँ पे होने वाला है। सो दोस्तों अगर देखा गया तो नो डाउट ये जो धमाकेदार डील थी उसके बाद जो MGL के मैनेजमेंट थे उनकी भी कमेंट्री देखने को मिली, उनका भी इंटरव्यू देखने को मिला। तो जैसे मैंने आपको बताया जो पूरा पैसा है उन्होंने कैश में ही यहाँ पे दिया है। फॉर्मेलिटीज़ की अगर हम लोग बात करें तो डील कंप्लीट होने के लिए टाइम भी लगेगा, ये भी चीज़ हम लोग को पता है। एंड जो कंपनी उन्होंने खरीदी है UEPL की बात करें, हाँ ये एक लॉस मेकिंग कंपनी है, ये जो कंपनी है वो घाटे में है। बट MGL ने ये बताया कि उनके साथ जुड़ने के बाद आप सभी लोगों को पता है कि MGL भी उसी सेक्टर में है और एक और एक यहाँ पे मिलकर सीधा 11 हो जाएंगे और वो लॉस मेकिंग कंपनी भी प्रॉफिटेबल हो जाएगी एंड MGL को भी एक नया जियोग्राफिकल प्रेजेंस मिल जाएगा, एरिया में एंटर करने का मौका मिल जाएगा। तो इसके चलते उनको बिजनेस का लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा खासा फायदा हो सकता है। ये MGL के मैनेजमेंट ने कॉमेंट्री दी एंड इसको बाजार ने welcome भी यहाँ पे कर लिया है। सो दोस्तों अगेन कह रहा हूँ, MGL में कोई ब्लाइंडली जाना नहीं है, पहले आपने कंपनी के बिजनेस को समझना है। क्या आपको ये बिजनेस में इंटरेस्ट है कि ये क्या करते हैं, ये सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूटर है, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूटर CGD के नाम से यहाँ पे जाना जाता है। एंड अगर हम लोग सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूटर की बात करें MGL की, तो जैसे मैंने कहा कि मुंबई में भी है एंड रायगढ़ में भी देखने को मिल जाता है एंड और बहुत सारा एरिया इनको कैप्चर करना बाकी है, राइट। ऐसा मतलब अगर मैं इसका ग्राफ बना दूँ, ये मुंबई एंड रायगढ़ है, तो बस इतना सही एरिया है जो कि MGL ने कैप्चर किया, अभी बहुत एरिया कैप्चर करना बाकी है। जैसे जैसे ये धीमे धीमे करके एरिया को कैप्चर करते जाएंगे, राइट, पाइप से गैस घर तक घर तक पहुंचाएंगे, सो वैसे वैसे उनके पास आप सभी लोगों को पता है वो सिर्फ पाइपलाइन नहीं रहेगी गैस की, उनके लिए वो पैसों की भी पाइपलाइन रहेगी। हाँ, तो इसके लिए टाइम भी लगेगा, ये भी पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए। अगर आपको जल्दबाजी है कि मुझे फटाफट रिटर्न चाहिए तो फिर आप इस कंपनी के बारे में आपने विचार भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये कंपनी धीमे धीमे करके हम लोग को आगे बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। सो बेसिकली देखा गया तो MGL company तो अच्छा है, फिलहाल तो ग्रो करते हुए देखने को मिल रहा है। एंड अभी आज की जो डील देखने को मिली है, राइट, इसके चलते ये कैपेक्स भी करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है कि एक्सपांड कर रहे हैं खुद को, राइट। तो 8-9% की तेजी, मतलब मार्केट ने इस डील को थम्स अप दिया, इतना हम लोग कह सकते हैं। Then अगर देखा गया तो कंपनी के बैलेंस शीट फैंटास्टिक है, 3,500 करोड़ के रिजर्व्स है। मैनेजमेंट ने बोला है कि कंपनी के ऊपर 1 रुपये का भी कर्जा नहीं है, जो कि आप देख सकते हो, डेट फ्री है कंपनी। एंड अगर आप चाहो तो कंपनी का बिजनेस मॉडल भी ये देखिए, जो मैंने आपको बोला है वही चीज़ें लिखी हुई है कि Mahanagar gas limited is engage in a business of CGD, city gas distribution, presently supplying natural gas in the city of Mumbai including, अगर आप कुछ एरियाज देखोगे तो रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में भी इनका प्रेजेंस देखने को मिल जाता है। महाराष्ट्र, अभी ये महाराष्ट्र में ही नहीं कर्नाटका में भी हम लोग को एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो आप चाहो तो इस कंपनी को स्टडी कर सकते हो। नो डाउट कंपनी रिस्की है क्योंकि कंपनी मिड कैप क्वालिटी का स्टॉक है, सो रिस्क तो रहेगा, फ्लक्चुएशंस तो रहेंगे ही, ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। Then अगर हम लोग यहाँ पे नीचे आ जाते हैं तो शेयर होल्डिंग पैटर्न को थोड़ा सा देखेंगे कि कंपनी कैसी है, तो 32% प्रमोटर के पास हम लोग को हिस्सा देखने को मिल रहा है। Then FIs की बात करें तो लगभग 30%, DIS की बात करें तो 15.5%, गवर्नमेंट के बात पास अगर हम लोग बात करें तो 10% एंड पब्लिक के पास 12%, मतलब हर एक व्यक्ति इस कंपनी में अच्छा खासा इन्वेस्ट करके बैठा हुआ है, इतना हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। गवर्नमेंट की बात करें तो आप चेक कर सकते हैं, गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र के पास 10% का स्टेक देखने को मिल रहा है। सो डेफिनेटली कंपनी के ऊपर अच्छा खासा कंट्रोल भी यहाँ पे ज़रूर रहेगा। Then अगर देखा गया तो आप सभी लोगों को पता है इसी का एक कॉम्पिटिटर मतलब सेम इसमें ही काम करता है IGL। अगर आप चाहो तो इस कंपनी को भी स्टडी चाहो तो कर सकते हो। अगेन कह रहा हूँ कोई रिकमेंडेशन है, कंपनी खराब नहीं है, हाँ, बट ये कंपनी थोड़ा बहुत स्लो चलती है, मिड कैप क्वालिटी की कंपनी है। एंड अगर इस कंपनी की बात करूँ तो ये भी क्या है, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूटर CGD है। बट ये कंपनी कहाँ पे मिलेगी IGL की अगर हम लोग बात करें, यस ये आपको नॉर्थ इंडिया साइड मिलेगी। मतलब दिल्ली साइड अगर कोई रहता है तो उनके पास IGL से रिलेटेड उनको अच्छा खासा इन्फॉर्मेशन ज़रूर रहता होगा। जैसे कि अगर हम लोग बात करें कौन से एरिया में है, नोएडा, ग्रेटर नोएडा की बात करें, गाजियाबाद की बात करें, राइट, उसी के साथ साथ मेरठ की अगर हम लोग बात करें, then Ajmer की अगर हम लोग बात करें, पाली की बात करें, तो वहाँ पे हम लोग को IGL का अच्छा खासा प्रेजेंस देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो ये कंपनियाँ का जो बिजनेस है दोस्तों वो और ऐसे अलग अलग मार्केट कैप्चर करने के ऊपर उनका फोकस यहाँ पे रह रहा है। सो अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हो तो आप इन कंपनीज को क्या कर सकते हो, चाहो तो अपने रडार के ऊपर रख सकते हो, स्टडी कर सकते हो। IGL की बात करें, प्रमोटर होल्डिंग कितना है 45%, FIs 21%, DIs 19-20%, government 5% and public की बात करें तो 8-8.5%। सो ज़रूर अगर आप चाहो तो IGL को भी स्टडी कर लेना। ये भी कंपनी डेफरी कंपनी है, 6,500 करोड़ से भी ज़्यादा की रिजर्व से। ये देखिए long term borrowing 0, short term borrowing की बात करें तो 0। सो ये दो कंपनी ऐसी है जो कि सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन में काम करती है। अगेन कह रहा हूँ कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट आप चाहो तो इनको स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। बट कंपैरेटिवली थोड़ा स्लो चलता है। अगर आप 5 साल का डेटा देखोगे IGL का, सो 48% के सिर्फ रिटर्न्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। MGL की अगर हम लोग बात करें तो 5 साल का डेटा क्या है, अभी तक 2018 से कंपनी ने बिजनेस किया है, फुल फ्लैट परफॉर्मेंस ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो इसका अर्थ ये नहीं कि ये कंपनियां बुरी है। अगर आप इनके बिजनेस मॉडल को समझोगे तो डेफिनेटली ये बहुत ही लॉन्ग टर्म की बेट है, बहुत ही लॉन्ग टर्म की बेट। तो उसके ऊपर अगर आपका भरोसा है बिजनेस के ऊपर कि सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन में अगर आप जाना चाहते हो लॉन्ग टर्म के विजन के हिसाब से, तो फिर आप चाहो तो इन कंपनीज को स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगी, ताकि आप शेयर मार्केट को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।